पुपाल में आज से शूटिंग वर्ल्ड कप शुरू हो चुका है और मद्धेप्रदेश पहली बार इसकी मेजबानी कर रहा है वर्ल्ड कप कायोजन देश की सबसे आधोनिक मद्धेप्रदेश राज्य शूटिंग एकेडमी पुपाल में हो रहा है और ISSF शूटिंग वर्ल कप में 30 देशों के 200 निशानेबाद भुपाल में अपना कौशल दिखाएंगे MP में हो रहे शूटिंग वर्ल कप में दुनिया भर के शूटर भाग लेने आए हैं और इसमें राइफल और पिस्टल शूटिंग में 10 मीटर 25 मीटर और 50 मीटर के शूटिंग मैच होंगे और शूटिंग वर्ल कप पहली बार दिली के बाहर फुपाल में आयोज़त हो रहा है पांच दिनों तक 30 देशों के खिलाफ जो खिलाडी हैं वो टार्गेट पर निशाना लगाते हुए नज़र भी आएंगे और एक दूसरी टीम एक दूसरे के खिलाफ यहां पर मैदान में होगी लेकिन बीते दिनों अध्यप्रदेश की राज़े शूटिंग अकैडमी में खेलो इंडिया यूद केम्स का भी आयोज़न किया गया था मैं क्या बताऊं बहुत लंबा रास्ता है यह हमेशा मेरे मानिय मुख्यमत्री जी ने कहा है कि जो भी आपको करना है अब सबसे बेस्ट करिये उसी को ध्यान में रखते हुए 2006 से हम लोग लगे हैं अपनी फसिलिटीज बनाने के लिए और वापिस जब मैं आई 2014 में तो ये 10 मीटर्स तब से हम लोगों ने बनाया जहां आप आज खड़े हो जहां अभी कॉंप्टिशन चल रहा है तो 2014 में हमने 10 मीटर का रेंज बनाया 2014-15 में हमने 25 मीटर बनाया उसी करम में हमने administration building बनाई अब हम final range बना रहे हैं trap range बना रहे हैं और लोग कह रहे हैं जो बहार से आएं हैं कि international स्थर पे भी अंतरराश्ट्रिय स्थर पे भी ऐसी facility देखी नहीं है